दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत और क़तर की तरफ से निकल कर आ रही है। पाकिस्तान के कहने पर भारत के ऊपर गलत तरीके से कार्रवाई करने वाले क़तर का भारत ने एक ऐसा इलाज करना शुरू कर दिया है जिसके बाद क़तर को कई बिलियन डॉलर्स का नुकसान तो होगा ही, साथ ही क़तर भारत से पंगा लेने के बारे में शायद सपने में भी नहीं सोचेगा। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि पिछले हफ्ते क़तर की तरफ से इंडियन नेवी के आठ रिटायर्ड जवानों को इजराइल के लिए जासूसी के झूठे इल्जाम के आरोप में मौत की सजा सुनाई गई है और ये सब क़तर ने पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई की एक फेक रिपोर्ट के आधार पर किया है। और ना तो क़तर ने अभी तक इन आठों जवानों के खिलाफ कोई भी सबूत पेश किए हैं और ना ही अभी तक क़तर की कोर्ट ने इनको किन चार्जेस में सजा दी गई है ये पब्लिक किया है। लेकिन बावजूद इसके अभी तक भी भारत सरकार ने सामने से क़तर के ऊपर कोई भी बड़ी कार्रवाई नहीं की है। आपको याद होगा कनाडा ने जब भारत पर झूठे आरोप लगाकर भारत के डिप्लोमेट्स को बाहर कर दिया था, तब भारत ने कनाडा पर इतना प्रेशर क्रिएट कर दिया था कि कनाडा को अपने इकतालीस डिप्लोमेट्स भारत से बाहर निकालने पड़ गए थे। उस लेवल की कार्रवाई भारत क़तर पर नहीं कर पा रहा, जिसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है भारत की क़तर के ऊपर निर्भरता। जी हाँ, भारत की सबसे बड़ी मजबूरी क़तर की नेचुरल गैस है, खासकर लिक्विफाइड नेचुरल गैस यानी कि एलएनजी। भारत अपनी जरूरत का टोटल इकतालीस परसेंट एलएनजी क़तर से ही खरीदता है और भारत को इस बात का डर है कि अगर क़तर के ऊपर हमने दबाव डाला तो क़तर इसके रिटेलिएशन में हमारी एलएनजी की सप्लाई को रोक सकता है, क्योंकि क़तर अब भरोसे के लायक नहीं है। और अब ऐसे में क़तर का इलाज करने के लिए भारत को सबसे पहले क़तर के ऊपर से अपनी निर्भरता को कम करना होगा, जिसके लिए भारत ने अब अपना पुराना ट्रम्प कार्ड खोल दिया है। दरअसल साल दो हज़ार उन्नीस में अफ्रीकन देश मोजाम्बिक के अंदर एक बड़े एलएनजी रिजर्व्स के मिलने के बाद भारत ने उस प्रोजेक्ट में तीस परसेंट की पार्टनरशिप ले ली थी, लेकिन कुछ सिक्योरिटी इशूज के चलते इस प्रोजेक्ट को बंद करना पड़ा था। लेकिन हाल ही में भारत की पेट्रोलियम मिनिस्ट्री की तरफ से एक बड़ा डेलीगेशन मोजाम्बिक की विजिट पर भेजा गया है ताकि मोजाम्बिक के साथ इस प्रोजेक्ट को वापस से शुरू किया जा सके। और इस डेलीगेशन को लीड करने के लिए भारत के oil and petroleum minister Hardeep Singh Puri sir खुद मोजाम्बिक गए हैं और वहां जाकर उन्होंने मोजाम्बिक के economic and finance minister Ernesto Max के साथ मुलाकात करके इस पूरे प्रोजेक्ट का एक रोड मैप तैयार किया है। साथ ही उन्होंने मोजाम्बिक के बहत्तर सौ एकड़ में फैले एलएनजी रिजर्व साइट को भी विजिट किया है। रिपोर्ट्स की माने तो इस साइट पर भारत अपनी कंपनीज को भेजकर एलएनजी को एक्सट्रैक्ट करने की फैसिलिटी लगाने वाला है, जो कि एलएनजी को मोजाम्बिक की धरती से एलएनजी को एक्सट्रैक्ट करने का काम करेंगी। एक बार एलएनजी एक्सट्रैक्ट होने के बाद भारत मोजाम्बिक का सत्तर परसेंट शेयर उसे देकर तीस परसेंट एलएनजी भारत में इंपोर्ट कर लेगा। ये क़तर को भारत की मार्केट से बाहर करने का एक बड़ा रोल प्ले करेगा। इस प्रोजेक्ट में कोई भी कमी ना रह जाए, इसके लिए भारत अपनी तरफ से मोजाम्बिक के इस प्रोजेक्ट में बीस बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट भी करेगा। हालांकि अगर मोजाम्बिक और क़तर की एलएनजी रिजर्व्स को कंपेयर करें तो मोजाम्बिक के अंदर चौसठ ट्रिलियन क्यूबिक फीट के रिजर्व्स पाए गए हैं, जबकि क़तर के अंदर आठ सौ तिरालीस ट्रिलियन क्यूबिक फीट के रिजर्व्स मौजूद है। मोजाम्बिक का रिजर्व छोटा जरूर है, लेकिन आने वाले तीस सालों के लिए भारत की डिमांड को पूरा करने के लिए काफी है। हालांकि क़तर से एलएनजी भारत में इंपोर्ट करने के लिए भारत को कुल अट्ठारह दिनों का समय लगता है, जबकि मोजाम्बिक से एलएनजी को भारत लाने में भारत को तीस दिनों का समय लगेगा। यानी कि भारत को एक्स्ट्रा लेबर और शिपिंग चार्ज भी देना पड़ेगा, जो कि भारत के लिए थोड़ा बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है। लेकिन इसमें सिर्फ भारत का नुकसान नहीं है, बल्कि इससे क़तर को भारत से ज्यादा नुकसान होगा, क्योंकि भारत को हर साल अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए 20 मिलियन मैट्रिक टन एलएनजी को इंपोर्ट करना पड़ता है और इसमें से हर साल साढ़े आठ लाख मैट्रिक टन एलएनजी अकेले क़तर से इंपोर्ट की जाती है, जिसके लिए हर साल भारत क़तर को सत्रह बिलियन डॉलर्स पे करता है, जो कि मोजाम्बिक का प्रोजेक्ट ऑपरेशन होने के बाद पूरी तरह से रुक जाएगा। एक बार क़तर से भारत की निर्भरता खत्म होने के बाद भारत क़तर को ऐसा जोर से पटकेगा जिसके असर से क़तर आने वाले कई सालों तक उभर नहीं पाएगा। क़तर ने भारत से पंगा पाकिस्तान नाम के एक ऐसे देश के कहने पर लिया है जो खुद दुनिया भर में पाई पाई की भीख का मोहताज है और उसका ये पंगा आने वाले भविष्य में उसे ही भारी पड़ेगा। खैर, आपको क्या लगता है, भारत सरकार ने क़तर को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए ये जो कदम उठाया है, क्या ये सही है या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।